Hello guys guys Google Files app जो होती है, हम काफ़ी सारे यूज़र जो उसे यूज़ करते हैं और उसमें जो सेफ फोल्डर का ऑप्शन मिलता है उसे भी हम यूज़ करते हैं। लेकिन सेफ फोल्डर में हमें पिन चेंज करने का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है। अगर आप पिन भूल जाते हो तो उसे आपको डायरेक्टली रीसेट करना पड़ता है और जो बताया गया है कि अगर इसे रीसेट करते हैं तो जो आपका डेटा फाइल्स के सेफ फोल्डर में सेव है वो पूरा डिलीट हो जाएगा। तो आज हम प्रैक्टिकली देखेंगे कि अगर हमारे फ़ोन में हम जो सेफ फोल्डर यूज़ करते हैं उसका पासवर्ड हम भूल गए और उसे रीसेट कर दिया जाए तो क्या होगा। तो चलिए देखते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो गाइज़ यहाँ पर मैं फाइल्स ऐप को ओपन कर देता हूँ। ये है फाइल्स ऐप और इसको जो है मैंने ओपन कर दिया है और इसमें जो सेफ फोल्डर है इसका जो पिन है मुझे याद नहीं है। यहाँ पर जो है मैंने काफ़ी अटेम्प्ट भी करके देखे, लेकिन ये जो है सेफ फोल्डर का पिन जो है वो ओपन नहीं हो पा रहा है। मुझे याद नहीं आ रहा है कि मैंने इसमें कौन सा पिन डाला था। तो इस पिन को अभी हमें कर देना है रीसेट और देखेंगे कि रीसेट करने के बाद इस फोल्डर में जो भी मेरे डॉक्यूमेंट्स या तो photo वीडियोस थे वो फिर से हमें मिलते हैं या नहीं। यहाँ पर चलते हैं बैक और आपको पिन रीसेट का ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा। तीन लाइंस पर आपको क्लिक करना है, सेटिंग्स पर जाना है और सेटिंग्स पर जाने के बाद सेफ फोल्डर का जो ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको मैं यहाँ पर दिखाने की कोशिश करता हूँ, थोड़ा ब्राइटनेस एडजस्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर जो है आपको ऑप्शन मिलते हैं चेंज लॉक और रीसेट सेफ फोल्डर। तो अभी तो हमें पिन चेंज करना है तो जो पासवर्ड है वो याद नहीं है, तो अब हम रीसेट सेफ फोल्डर पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको क्लियरली नोट दिखाई दे रही है, all files in safe folder will be permanently deleted. अगर आप इसे रीसेट करते हो तो इसके अंदर जो भी फाइल्स है वो डिलीट हो जाएंगी। तो चलिए देखते हैं करके। तो यहाँ पर मैंने रीसेट पर दबा दिया है, सेफ फोल्डर वॉज रीसेट यहाँ पर आ चुका है, यानी कि हमारा जो सेफ फोल्डर है वो रीसेट हो चुका है। चलते हैं बैक और फिर से सेफ फोल्डर को ओपन करके देखते हैं। तो यहाँ पर सेफ फोल्डर को मैंने ओपन कर दिया है और ये मांग रहा है कुछ नया पिन, तो पिन हम डाल देंगे जैसे कि one two three four। Next करने को कह रहा है, फिर से वन टू थ्री फोर डाल देता हूँ और नेक्स्ट करता है और गॉट it कर दे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कोई भी मेरी जो पुरानी फाइल्स थी नहीं है, सारी की सारी जो फाइल्स है वो डिलीट हो चुकी है। तो अगर सेफ फोल्डर का पिन आप भूल जाते हो और उसे रीसेट करना पड़ता है तो इतना याद रखिए कि जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स इसमें होंगे, फ़ोटोज़, वीडियो, जो भी आपने इसमें सेव किया है, ऐड किया है, वो परमानेंटली डिलीट हो जाते हैं। अब ये आपको कहीं पर भी नहीं मिलेंगे।
अगर हम यहाँ पर सेटिंग्स में जाकर ट्रैश में देखेंगे, जो रिसाइकल बिन है, यहाँ तो रिसाइकल बिन है ही नहीं। तो अगर आप फ़ोन की रिसाइकल बिन में भी देखेंगे तो आपको जो है ये जो है नहीं मिलेंगी। ये जो है ट्रैश, तो ट्रैश में भी आपको जो डिलीटेड फ़ोटो वगैरह होंगे वो नहीं दिखाई देंगे, यानी ये जो है परमानेंट डिलीट हो चुके हैं। तो इस बात का आपको ध्यान रखना होगा कि सेफ फोल्डर में जो भी आप डॉक्यूमेंट, फ़ोटो, वीडियो सेव करेंगे तो सेफ फोल्डर की जो पिन है वो आपको याद रखनी ही होगी, क्योंकि सेफ फोल्डर में हमें पिन चेंज करने का कोई भी ऑप्शन या तो फॉरवर्ड पिन का कोई भी ऑप्शन नहीं देखने को मिलता है। पिन चेंज करने का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेगा, लेकिन आपको जो पुराना पिन है वो यहाँ पर डालना होगा। चेंज लॉक का जो ऑप्शन है, तो देखिए यहाँ पर फिर से पिन मांग रहा है, यानी पिन चेंज भी करना है तो आपको पुराना पिन यहाँ पर एंटर करना ही पड़ता है, उसके सिवा आप इसका पिन चेंज नहीं कर सकते। और अगर रीसेट कर दिया तो आपकी जो भी इसमें डेटा सेव है, फ़ोटोज़, वीडियोज़, डॉक्यूमेंट जो भी होगा वो परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो आज दोस्तों हमने प्रैक्टिकली देखा कि सेफ फोल्डर में जो भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं उन्हें सेफ रखने के लिए आपको इसकी पिन जो है वो याद रखनी ही होगी। पिन हो या पैटर्न हो, जो भी आप यूज़ करेंगे आपको उसे हमेशा याद रखना होगा ताकि आप इसे ओपन कर सके। तो बस दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। बहुत ही जल्द मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।